नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मंगलवार को करनाल में ग्रीनफील्ड छह लेन रिंग रोड प्रोजेक्ट की शुरुआत का शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि हरियाणा में उनकी टीम 100 करोड़ प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। दिसंबर 2024 तक हरियाणा की सड़कें अमेरिका जैसी बन जाएंगी। गडकरी ने कहा कि पानीपत में इंडियन ऑयल की तरफ से बायोफ्यूल बनाने का काम शुरू हो गया है। इसका 2% फ्यूल जहाज में इस्तेमाल होगा। हमारी कोशिश है कि बायोफ्यूल को इतना बढ़ावा दिया जाए कि पेट्रोल की ज़रूरत ही ना पड़े, तभी हम पेट्रोल के रेट 15 रुपये प्रति लीटर कर पाएंगे। गडकरी ने कहा कि हम ईंधन का विकल्प खोज रहे हैं। मोदी सरकार किसानों को अन्नदाता से ऊर्जादाता बनाना चाहती है। हम अभी 16,000 करोड़ का ईंधन इंपोर्ट करते हैं। हम चाहते हैं कि किसान इस तरह की फसल उगाएं जिससे बायो ईंधन तैयार किया जाए। केंद्र इस पर काम कर रहा है कि मक्का और चावल से एथेनॉल बने। असम में एक बड़ी रिफाइनरी बने जहां बांस से बायोफ्यूल बनता है। कंपनियां अब ऐसे वाहन तैयार कर रही हैं जो बायोफ्यूल पर चलेंगी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।